हेलो गाईज नमस्कार मैं संदीप को माई शुक्ला स्वागत करता हूं आपका संदीप सर जी के में क्लास्टर करते हैं इंपोर्टेंट टॉपिक हमने अभी आपका जो टॉपिक पढ़ा है इसके पहले तक वो टॉपिक था हमारा सल्तनत टाइम पिरिट जो थोड़ा सा सबसे अन्तिमगराजा मैंने आको मैं बताए था कौन वही जिसका जनम 22 नॉब्र को हुआ था जो 22 नॉब्र को गद्धी पर बैठा था इंब्राहम लोधी तो का जानी अкомलू का जयुट खानास दॉलत ख़ाए जिशरिए इससका के बेटा वहां अपने बाब से और वो चाहते से इससे कि इसको गद्धी पर हटाये जाए तो इन्होंने क्या किया कि एक बाबर नाम का किंग था फरगना एक छेतर है वहाँ का उसको भारत बोलाए कि तुमाओ इब्राहम लोदी को हराओ हरु बसकते हैं, फिर क्या था कहानी स्टाथ होती है यही बाबर स्टाथ करता है हिंदुस्तान में मुगल वईश को स्टाथ करता है तो हिंदुस्तान में जो बुगलों का राज है मुगल का ये था होगा बहादूर साहज जाफर बहादूर साहज तूतिय इसका नम सुना होगा आपने अठार संदावन करन्ती में यह दो पार्ट में डिवाइड होगा एक स्टार्ट होगा आपका पंदरह सोचभीस से साथ वन फाइव टू सिक्स से वन सेवन जीरो सेवन इस टाइम पे टोटर मिला करके छह महत्रपूर्ण केंग आते हैं किसके मुगलों के कौन कोन आते हैं भाजी सबजी बसॉरी भाजी और साग भाजी साग का मतलब भी फॉर बाबर H मतलब हुमायू, A मतलब अकबर, J मतलब जहांगीर, S मतलब सहाजहां और A मतलब औरंगर जेब 1526 से 177 ये महत्पुल 6 राजा आते हैं इस टाइम तक मुगल बहुत पावरफुल थे, very powerful थे, बहुत ज़ादा लेकिन अगर रंग जेब के बाद फिर जितने आते हैं, वो फिर किसी गाम करने थे, मतलब वो सिर्फ नाम मातर के राजा थे, ज्यादा कुछ नहीं था उनका, तो रंग जेब के बाद जो और मुगल आएंगे, वो उतने ज़दा ज़दा ना तो ज़दा पावरफुल है, ना ज़दा उनके पास पॉलिटिकल पावर है, ना एकॉनमिक पावर है, ना मसल पावर है, कुछ नहीं है, ठीक है, चली, यह हमें दीवां में हमिसा रखेंगे इस बात को, ठीक है, चली, तो श्टार करते हैं, मुगल समराज की थापना करते हैं, अपन 1526 को, 1526 को, और पढ़ लिया था, उनको मुगल कहा गया, पूछा है एक बर एकजाम में, यूपर से पूछा था लगी, ऐसे मंगोल जिन्होंने इसलाम को सिकार कर लिया था, उनहीं मुगल कहा गया, और इन्हें राजा था आपका कौन, स्टार्टिंग थी, बाबर से, 1526 से 1530 तक है राजा था, 15 1526 में जिद्य जितता है, वहां से लेकर के 1530 तक था, फिर 1530 से 1530 से बेटा हुमाई हुआ जाएगा, तो जो बाबर है, इसकी मदर और फादर की दो डानेस्टी इंपोर्टेंट है, अगर फादर के तरफ से जाएंगे, तो तैमूर का नाम आपने सुना होगा, तैमूर लं का पाँचवा वंसस था बाबर, फिफ्ञ जरनेसन थी, लेकिन अगर मंमी के साइट से जाएंगे, तो आपने चंगेज खान का नाम सुना होगा, तो चंगेज खान का। मतलब मम्मी के साइड से चंगेज खान का यह आपका डानिस्टी है और फादर के साइड से तैमूर लंका दोनों बहुत डेंजरस थे कुर्शन पूछा है याद हैगा चलिए आगे 14 फर्वरी 14 फर्वरी को वैलेंटाइन दे हलाकि उस्टाइम पर नहीं मना जाता था तो 14 फर्वरी को बाबर का होता है जन्म कहां पर होता है फर्गना नाम की एक जगा में इयर इंपोर्टन नहीं है लेकिन याद हो जाता है 1483 में 1483 में कहां पर होता है बाप का नाम थ जो कि फर्गना नाम का एक छोटा सा राज्य था, फर्गना, वहां पे यह क्या था? राजा था छोटा सा, राजा था ज्यादा कुछ नहीं था, चली, उसके बाद में 1507 में 1507 में बाबर ने पादशाह का टाइटल लिया, बादशाह नहीं, पादशाह, पादशाह भी अपने आप में टाइटल होता है तो जो बाबर है इसने 1507 पादशाह का टाइटल लिया था इंपोर्टन्ट है ठीक है चलिए बाबर के चार बेटे थे हुमायू, कामरान, असकरी और हिंदाल किलिए बाबर के देट luc में एक चार बेटे थे हुमायू, कामरान, असकरी और हिंदाल याद रखेगा हाला कि में लिए देढ़ की खंप हो गए तो लेकिन आध से चार बेटे थे अगे है इसने हिंदुस्तान में उस ते युह आटएक pięat आरक कि話 थे कितनेikt सा उननीस में 1519 में इसने यूसु सज़ई जंजाती थी एक ट्राइब था वहां पर इसने अटेक किया और अटेक करने के बाद में बाज़ोर और भेरा ये दो किले पर कबजा कर लिया था कब 1519 में 1519 में कई लोगों को लगता है कि 1526 में जो बाबर ने अटेक किया थो पहला अटेक था ऐसा नहीं है यह उसके पहले भी पांच अटेक कर चुगा था जिनमें से एक अटेक था 1519 का जिसमें उसने यूसुफ जैजाती जो है ट्राइब है उसके खिला किया था उसमें बाजाओर और भेरा का फोर्ट इसने क्या कलिया था कबजा कलिया था ठीक है चलिए उसके बाद दौलत खान लोधी राना सांगा और आलम खान दौलत खान लोधी कौन था इब्रहाम लोधी का चाचा आलम खान कौन था आलम खान इब्रहाम लोधी का बेटा था और एक था राना सांगा इन्हों ने बाबर को इन्वाइट किया कि आप आओ और अटेक करके इ खान एक खाना का टैटल दिया था आप प्रहीम का नाम सुना होगा जो रहीम्दास थे रहीम्दास के नाम सब जानते हो इसने लाटा पहला बैटल जो बहुत बेटल लड़ा था उसने उसमें तुलगमा पॉलिसी अपनाई थी पहली बार जोपों को इस्तमाल किया था तो बगैरा का और छीप की अटेक करने का बहुत बहुत पॉरफल था है और पहली बार टोप खाने का से इसने पहले वाली बैटल मात्र 1526 में किया था इसके दो बहुत बड़े तोब खाने की निसांची थे उस्ताद अली और मुस्तफा ये दो बड़े निसांची थे जो की इस आपका युद्धो को लीड कर रहे थे आगे खवाजा कला और मीर मरान जो खवाजा कला और मीर मरान है ये बाबर के दो ऐसे सरदार थे जो की 1526 के बैटल के बाद में वापस काबूल लोट गए पूछा है कुछन एक्जाम में कौन-कौन थे 15-26 के बाद में दो सरदार जो की वापस लोड़ गए थे युद्ध के बाद में ख्वाजा कला और मीरमरान आगे नेक्स्ट पाद बाबर ने टोटल चार लडाईयां लड़ी हैं महत्रपून तो यह चारों लडाईयां जो है यह जो लड़के हैं नहीं इनको इतना पेलो जिद्ध हैं यह पूर्जिंदगी याद रखें हमारे गाउं के लड़के हैं छोटे-छोटे इतने बदमास हैं गुटका खाथा के पीछे से हल्ला करते निकलते हैं अगर पकड़ के आज बताता हूं इनको मैं आज चलिए बा पहले बाबर ने पानी पिया पानी पीने के बाद में पहल इसने खाना खाया खाना खाने के बाद में अपनी बीबी के लिए चंदेरी गया और चंदेरी गया तो क्या खायदा होगा चंदेरी की साड़ी और घागरा बड़ा फेमस है तो इसने घागरा खायदा क्या किया प पानीपत का बैटल, पानीपत का पहला बैटल, तीन लड़ाईया हुए है पानीपत की तो पहला बैटल, खाना से हो जाएगा खानवा, खानवा का बैटल, चंदेरी से हो जाएगा चंदेरी का बैटल, गहागरा से हो जाएगा घागरा का बैटल, डन, लग, चली, यह चाह ल जगा इर्मा ठीक है रूरल डेवलप्मेंट को देखता है इर्मा तो जो इंसलेंस को देखता है शायद क्या एक बड़ चेकर लेते हैं रुख जो मैं भी कई बर भूल जाता हूं मैं भी तुछ इंसान ही हूँ इंस्टिटूट ओफ रूलर मनेजमेंट आनन्द का लेकिन फिर भी चेक करना सही बनता है कि मेरे साथ यह है कि मैं वहीं चीज़ बोलता हूं जो हंडेड़ परशंट का नई होता तो फिर एक बड़ चेक करने में कोई दिक्कत नहीं ना अपने अपने सेल्फ एगुल चकर मे में गलत बता दूं कोई मतलब नहीं चलिए तो पानी पिया खाना खाया अचंदली जय घागा अगर आप पेहन लिया मतलब हो जाएगा तो पहला बैटल था पानी वाला वो लड़ा इब्रहाम लोधी के साथ दूसरा ना और और सारे के सारे बैटल में बाबर जीत गिया था ठीक है चलिए यह आपको स्लाइड दिखाई दे रहे हैं सामने आपको यह इर्मा दिखाया है आई आर एमें लिखा हुआ है समया गया और चाल ललाईयां कपकप लड़ी गई हैं बिल्कुल आसान हियाद करना 15 26 27 28 29 और किसे क कलंदर तो इसने क्या किया था जब इसने युध्ध जीता था युध्ध जीतने के बाद में इसने काबूल में पानी पतक पहला बैटल जीता था उसके बाद इसने काबूल में सिल्वर कोईंस बाटे थे सबको चांदी के सिक्के अना ठीक है जैसा मोदी जिने 15 15 लाख अंदर कहा जाता है ठीक है चलिए उसके बाद जो खानवा का बैटल हुआ था खानवा के बैटल के बाद में इसने जिहाद का नारा दिया था ठीक है जिहाद का नारा याद करने का तरीका कैसा है ज्यादा खाना खा लिया ज्यादा खाना तो जाता सुझागा जिहाद और खाणा सुझागा खानवा जड़े, उसके बाद में खानवा के बिटल के बाद ही इसने गाजी का टाइटल धारन किया था, गाजी झखे, गाजी, चले आगे 26 दिसम्बर 25 दिसम्बर नहीं, 26 दिसम्बर 1530 को आगरा में इसके death हो गई थी ठीक है दन और 26 दिसमर 1930 को आगरा में इसके death होई इसको सबसे पहले वही पर अराम बाग में दफनाया गया था बाद में वहां से इसको निकाला गया निकालने के बाद में इसको काबुल में दफनाया गया तो को इसका झो कबर कहां पर है और पूस्ता है क्यूंशन और याद करने हैं के आपने अगर मकडी मूइर मुनी थी उनमें कलू को साही ता है य। कहीत लड़की को एक बगते हथियार लेकर गड़ता है उस हथियार वो कहा जाता है बांका आंते आप लोग जानते होंगे ऐसा लकड़ी का रहता है और ऐसा लोहा रहता है अगर किसी को मार दो तो समझे तो बांका तो बास से हो जाएगा बाबर का से हो जाएगा काबुल तो बाबर का मंखवारा कहां प और वो चुका है बाद में अब्दुल्हीम खान खानाने इसको फारसि में अनुआध कराया था फारसी में ट्रंसलेट किया था किसको तुजुक ए बाबरी को डन चलिए एक मुबईयान मैथड है घर बगर बनाने की मुबई यान मैथट हना आर्किटेक्ट से लेटर है ये स्टार्ट करने का स्रे भी बाबर को ही जाता है आगे एक व्यक्ति है ख्वाजा अब्दुल्ला नाम सुना होगा आपने ख्वाजा अब्दुल्ला ये सूफी संत थे और बाबर जो है ये इन ही का अनुयाई था किसका ख्वाजा अब्दुल्ला का ठीक है डर चलिए इसका सक्सेसर कौन हमायू चार बेटे हैं कौन-कौन हमायू कामरान असकरी और हिंदाल इन में से इसका सक्सेसर बढ़ेगा कौन हलाकि इसने पिता जी के कहने पर पूरा जमीन बगरा बांट दी थी सब तरीके से लेकिन अपनी के लिए से से फीट होता है स्कौरा फीट होता है इंच होता है वैसे इसने गजा अ बाबरी चलाया था गज अ बाबरी आगे आम आयेगा ।कको मायू कौन आएगा हूस दन चले कोई छूटा तो नहीं कोई स्लाइट नहीं छूटा चलिए हुमायो का जनम होता है 6 मार्च 1580 को काबुल में इसको जो अम्मा थी हुमायो की माहिम बेगम ये सिया ब्रांच को फॉलो करती है सुन्य मतलब सुन्य में विश्वाश करते हैं सुन्य बहुत कॉंफ्लिक्ट है ठीक है आगे कि दिसमबर 1530 को हुमायो बैठता है गद्डी पे यूकि बावर त उमर गया छब तीस में मर गया ना कमरा 26 कि दिसंबर को तो चार दिन बाद से गड़ी ये बैठा कितना साल का था है ही वाज 23 एरस ओल्ड आगे जो जब हुमायू गड़ी पर बैठा था बाबर का बेठा तो उस ताइम पिए बदक सखां का सूबेदार था बदक सखां का जगह है वहां का जब은 आऐ है पिता जी के कहले पर इसने अपनी जमीन जत और बगरा बाट दिया था इसमे इसने काबुल कंधार और पंजाब कामरान को फयां तंभल धे दिया चाली को थे लड़कij को बात दिया है ही पर बदक सखां य जहसानों को बरदक सखां के ठॲाट के बर को आगे तोसा का battle ही एो बैस यून 1549 को लड़ाईं को ऩशेर खाल और हमायू के बीच में मोच्ता में या बेटल जो है वेच्शा के पास हैं जिसमें सिर्खा जीत जाता है और से अजिसमें को साल के और आइस्टानाम न prol epic tel साह बोले असके कई चाह पर ये जिक्र मिलता है कि शेल कहा नाम पराता था कि शेल ऐख को सब्सक्राइक ऋर्ख को साल Аफ समका था तोगे विशनन होगे वहान अपको बहान बताने के बहुत था और इस पंद्रह सो चालिस में हुमायू हार गया और सेरखा मतलब तेवस्ताह ने आगरा और दिल्ली पर कबजा कर लिया और यहां से पंद्रह सो चालिस से हुमायू बरबाद हो जाएगा जादा अच्छा होना भी ठीक नहीं होता है पंद्रह सालों तक पंद्रह सो चालिस में हुमायू गद्दी से भागेगा उठके और पंद्रह सालों तक दरदर भाटकेगा जंगल में दरदर भाटकता है लेकिन विबाद में है कि लेडी लख काम करता है इसके लिए आगे बिलिग्राम का बैटल हुआ था हुमायू और ठीक है चलो हो गया चली जो बता दिया मैंने न अब बिलिग्राम के बैटल के बाद जो हुमायू है ये सिंद्रह के जंगलों में पंद्रह साल तक भटकता रहा उसके बाद में इसका एक भाई था जिसका नाम था हिंदाल हाना हिंदाल तो हिंदाल के गुरू थे मीर बाबा दोस्त ये दोस्त है दुस्ट नहीं सोरी ओ लिखते लिखते यू लिखर गया है तो हिंदाल के गुरू थे मीर बाबा दोस्त जिनको मीर अली अकबर जामी कहा जाता है। उनकी बेटी थी जिसका नाम था हमीदा बानु बेगम। भाई साइम ने उसो साधी कर लिए। मतल़ कहानी कुलमला के हो गई थी रंगदे-चुनरिया वाले जो सिंगर है। अनुप जलूटा और उनकी जो वह है मैडम क्या नाम हों का जैसलीन कौन हो हाँ वैसलीन से कमनी भूचिकनी तो तभी तो फिसल गहा है नुप जलूटा तो हमीदा बानु बेगम यह इन से साधी कर लिए इसने और कपकी थी 29 अगस्त 1541 को और 29 अगस्त 1540 को ही माइकल जेक्शन का जनम हुआ और 29 अगस्त को ही ध्यांचन कहीं बर्थडे हैं और 29 अगस्त को ही द्राफ्टिंग कमिटी भी बनाए गी थी तैसे करते याद कर लिया कर लिए इंपोर्टेंट है विवाइद करो और इसी हमीदा बानु बेगम से बेटे क जनम हुआ था जिसका नाम है अकबर आगे अब बाबर लोटेगा और 1540 के बाद में बाबर आता है 1555 में 15 साल बाद सारे हिंद की होगी लड़ाई हुमायू और सिकंदर सूरी के बीच में जिसमें सिकंदर सूरी हारेगा और हुमायू जीतेगा और हुमायू पुर्ण दिल हमेख बर फेल हो जाते हैं इसका मतलब भी नहीं कि हमेज़ा हूंगे अगर आप कोशिच शी नहीं कि तो हारने का कोई सवाली पैदा नहीं होता कि अगर आपकोशिच की है मां लो सब्भाएं अगर हुआ है लोग डर जाते हैं बहुँ ज्यादा और उनको लगता कि आप हाता में सब्रूश एसा नहीं तो हुमायू से सिखने लाइगे कि हुमायू डेडिकेशन देखो उसका धहरे देखो लगतार कोशिश का तरह कोशिश की विजल्ट देखिए अगर हुमायू ठक कर हार के बैठ गय ग्ली नाठी अच्छी चीजे अच्छी चीज्ट में अच्छी चीज़ए है तो मस लिए बोला सब्लून मस लगा लिए अच्छी चीजिए सफर सिखना परखिशन पूरी बूरी नहीं है कई चेस्व है उसमें आगे है अब हुमायू के साल लाया होंगी 1531 1549 1545 तो याद करने का तरीका क्या है याद करने का तरीका है तरीका है द्रोह्रय चॉसा और सरहिंद कैसे आज करोगे यह तरीका है टाइक्ट कनेक्ट थान या कलो ऐसे डाइरेक्ट कनेक्ट्र्षन खुपी शुकला और डारेक्ट रुजख ड्पी ये और सुकला से जागा एस दी फोर दोहर्या सी फार्ट चोसा वर करनौज और एस और सरहन अतामाचा कि अनद है तो पर दोहर्या हुआ हुआ उन्तालिव में चौसा हुआ चालीज में करना जुग रपचापन में सरहनु वि है ठीक है चली यह होगे महात्पुन बैटल कि आगे एक जनवरी 1556 को अर्ष्ट जनवरी 1556 को दीन पन्नाह लाइबरी से भाई सब गर गए गौन बाबर बेटी हुमायू और गीरियों तो हो गए इनकी डैथ होने के बाद में इतिहास कार है लेन पूल कई बार होता है कि आप आए बसकि कि अधिक होद है और जिन्के में लिखे रहती है तो िद्रवी संटर पिर्व जाता है तो लेनपुन नामका इतिहास आई और लेनपून नामके इतिहासiliar कर गेर कर मार गया हमारी विबारे में कहते ही कि ये आपका कपड़े बहुत तोश्क की पहनता था जिना बड़ा जोतिस था ये हर दिन के इसाब ते कलर कपड़े पहनता था अब हमको जो वसीम सरे पर इतिहास पर हर तो हमारे साथ एक लगास जिनका नाम ता हर उसने ये नोट करें में बता दिये होते हैं तो मधी लिख पढ़ा देता बच्चों को कपड़े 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 पूछे का पर इजाम में कोई अंदर भी बैना है तो नहीं पूछने वालागी कई लोगों को जिग्याता होती है तब भाई ता मुझे इसके बार में ज्यादा नहीं बनाया था और उसको पता भी नहीं था कि ठीक तैस साल बाद 43 के बाद इसी से गिर का बिचारा मल जाएगा अगे तोर की महरानी थी जिनका नाम सा करणावती पदमावती नहीं वह हुमायू को राखी भेजा करती थी तो हो गया बाबर और हुमायू कल वाली क्लास मे अगबर आगे मुझे पतंद आगे होगा ऐसी पढ़ना है तरीके से पढ़ना है अपने दहां रखते हैं बाए